एक लड़की जो इंडिया की मिलिट्री सर्विस में लेफ्टिनेंट थी, आखिर क्यों उसे मार दिया गया या उसे मरने के लिए उस पर दबाव बनाया गया? अगर उसे मारा तो किसने मारा? अगर इसने खुद suicide की थी तो इसके ऊपर ऐसा दबाव किसने और क्यों बनाया? जानेंगे आज की इस पूरी story के बारे में। उससे पहले मेरा नाम है करुण और आप देख रहे हैं Night Files Podcast का एक और कमाल का एपिसोड। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी ये है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जल्दी से आइए और मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लीजिए। साथ ही साथ कमेंट में पिक में लिखना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शाउट आउट देने वाला हूं। और दोस्तों ये story बहुत लेट आ रही है, पिछले 10 या 11 दिनों में मैं story कवर नहीं कर पाया क्योंकि मैं थोड़ा बिजी चल रहा था, तो उसके लिए I am really sorry. आपको भी stories इसी चैनल पर कॉन्टिन्यूसली मिलती रहेंगी। तो चलिए फिर आज की story को शुरू करते हैं। जिस story के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं ये कहीं और से नहीं बल्कि हरियाणा के अंबाला से है। जी हाँ, और मैं भी हरियाणा का ही रहने वाला हूं। अशोक कुमार जो कि अंबाला में रहा करते हैं, इनकी एक लड़की थी साक्षी, जो कि इंडियन आर्मी में लेफ्टिनेंट थी। साक्षी का सिलेक्शन इंडियन आर्मी में साल 2017 में हुआ था। अशोक कुमार अंबाला से पहले दिल्ली में रहा करते थे और जब लोगों को पता चला कि उनकी लड़की आर्मी में लेफ्टिनेंट बन चुकी है तो सभी लोग उन्हें बधाई देने के लिए उनके घर पहुंचे। लोग उनके घर पहुंचे, उन्हें बधाई दी कि उनकी लड़की सक्सेस की तरफ आगे बढ़ती जा रही है। इससे साक्षी के पिता अशोक भी बहुत ज्यादा खुश हुए। आखिर किसी भी पिता की लड़की इतने ऊंचे पद पर पहुंचती है जब उसे कामयाबी मिलने वाली होती है या कामयाबी उसे मिल रही होती है तो उसके पिता के लिए तो वो गर्व की बात होती है। यही चीज अभी साक्षी के पिता महसूस कर रहे थे। यहाँ पर अब साक्षी शादीशुदा थी और इनके पति का नाम था नवनीत शर्मा। जो ये नवनीत था ये वायुसेना में स्क्वाड्रन लीडर था। ये दोनों ही नवनीत और साक्षी अंबाला की छावनी में अपनी अपनी ड्यूटी कर रहे थे और इन दोनों का एक बेटा भी था जो कि सिर्फ अभी दो साल का था। और जो लोग थे वो साक्षी के पिता को इतना खुशनसीब मान रहे थे कि उनकी लड़की भी अब कामयाब है और उनका जो दामाद है वो भी एक अच्छी पोजीशन पर है। अब कामयाब बेटी के जो पिता थे उन्हें बहुत ही गर्व महसूस होता था, क्योंकि जब भी वो किसी से मिला करते थे या उन्हें कोई अचानक राह चलते मिल जाता था या किसी का फोन आता था तो वो उन्हें हर बार बधाई दिया करता था। तो ये उनके लिए बहुत ही गर्व की बात थी और लोगों को भी यही लगता था कि इनके पिता तो बहुत ही ज्यादा खुशनसीब हैं। लेकिन किसी इंसान की असल जिंदगी में क्या चल रहा होता है ये किसी को भी नहीं पता होता। बस लोगों को तो वही दिखाई देता है जो कि सामने वाले के साथ हो रहा हो, लेकिन उनकी घरेलू जिंदगी में क्या चल रहा होता है ये किसी को भी नहीं पता होता। यहाँ पर same to same Ashok Kumar के साथ भी कुछ ऐसा ही था। इसका कारण अशोक कुमार की कोई पर्सनल लाइफ के बारे में नहीं था, बल्कि वो इसीलिए परेशान रहा करते थे क्योंकि जो उनकी लड़की साक्षी थी उसका वैवाहिक जीवन, जो उसकी मैरिड लाइफ थी, वो अच्छी सी नहीं चल रही थी। 20 जून 2021 के दिन साक्षी का अपने पिता के पास फोन जाता है, यानी कि अशोक कुमार के पास। फोन उठाते ही अशोक कुमार ने कहा अपनी बेटी से कि बेटा आप कैसे हो, एकदम ठीक हो?
साक्षी एकदम रोते हुए बोली कि पापा यहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, मेरी लाइफ उथल पुथल हो चुकी है, मैं अपनी लाइफ से बहुत ज्यादा अभी परेशान हो चुकी हूँ। जिस तरीके से साक्षी अपने पिता के साथ बात कर रही थी, इस तरीके से उसके पिता को पता चल चुका था कि उनकी लड़की जो साक्षी है वो सच में ही बहुत ज्यादा परेशान है किसी चीज को लेकर। अब वो तो एक पिता थे, उन्होंने तो पूछना ही था, तो उन्होंने अपनी लड़की साक्षी से पूछा, तुम्हें परेशानी क्या है, तुम मुझे बताओ क्या दिक्कत चल रही है। तो साक्षी ने यहां पर कहा, साक्षी बोली कि मुझे नवनीत बहुत ज्यादा परेशान कर रहा है, अभी तक तो थोड़ा बहुत ठीक चल रहा था, लेकिन अब तो हद इतनी हो गई कि वो अब मुझे मारने पीटने भी लगा है, पता नहीं ऐसा कब तक चलेगा। अब साक्षी के पिता अब यहाँ पर कर भी क्या सकते थे, अपने दिल के ऊपर पत्थर रखकर उन्होंने तो सिर्फ यही कहा कि कोई बात नहीं बेटा, टाइम के साथ सब कुछ बदलता है, तो तुम्हारा भी एक वक्त आएगा जब तुम्हें खुशियां ही खुशियां मिलेगी, एक दिन सब कुछ सही हो जाएगा। इसके पिता ने यह भी कहा कि अपने दामाद से, तुम्हारे पति से मैं बात करूंगा, उसे मैं समझाऊंगा कि कोई दिक्कत परेशानी है तो हमें बोले, मुझे बोले, मैं उसका सॉल्यूशन निकालूंगा। साक्षी ने कहा, मेरा पति जो नवनीत है वो बिल्कुल भी समझने वाला नहीं है, पता नहीं मेरी लाइफ आगे कैसे चलेगी, चलो कोई बात नहीं, मैं अभी बाद में बात करती हूँ। इतना बोलते ही साक्षी ने फोन कट कर दिया। अब बेटी ने जैसे बात करी थी रोते हुए, उससे उसके पिता का दिल एकदम सहम चुका था, उनका भी दिल एकदम उदास हो चुका था, इसलिए उन्होंने नवनीत को फोन किया। लेकिन नवनीत के फोन पर उन्हें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला, क्योंकि नवनीत अपने ससुराल के सभी मेंबर्स के फोन नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डाल चुका था। साक्षी भी पहले अपने परिवार को यह सब बता चुकी थी कि मेरे मायके के मेरे पति ने सभी नंबर्स ब्लॉक कर दिए हैं। अशोक कुमार ने जब नवनीत का नंबर डायल किया, नहीं मिला, तो उन्होंने नवनीत के पिता को फोन किया, जिनका नाम था चेतराम। साक्षी के पिता ने उनसे बात की। साक्षी के पिता ने कहा कि आप ही बच्चों को समझाइए कि ये सब क्या चल रहा है। अभी मेरे पास साक्षी का फोन आया था और वो रोकर मुझसे बात कर रही थी कि अब नवनीत उसे मारने भी लगा है। नवनीत के पिता ने यहां पर उन्हें समझाने की बजाय, उन्हें यह कहने की बजाय कि हाँ मैं अपने लड़के को समझाऊंगा कि वो ऐसा मत करे, उन्होंने ये सब नहीं कहा, बल्कि उन्होंने तो ये कह दिया कि मैं इसमें क्या कर सकता हूं, मेरा कोई दोष नहीं है और मैं अपने लड़के को कुछ भी नहीं कह सकता क्योंकि वो मेरी बात बिल्कुल भी नहीं मानता। अशोक कुमार ने जब ये सारी बातें सुनी तो वो भी निराश हो गए और वो भी करते क्या, और उन्होंने उनका फोन काट दिया। अशोक कुमार ने अपने लड़के को यह बात बताई कि साक्षी का ऐसे ऐसे फोन आया था और वो रो रही थी, और मैंने उसके ससुर से भी बात की, लेकिन उन्होंने भी अपने हाथ खड़े कर दिए कि मैं अपने लड़के को कुछ भी कहूंगा वो मेरी बात नहीं मानेगा। और उस रात साक्षी का परिवार सो ही नहीं पाया, सिर्फ चिंता के कारण कि उनकी लड़की अब वहां पर बहुत ही ज्यादा दुखी है, हम करें भी तो क्या करें। फिर अगले दिन 21 जून 2021 के दिन सुबह करीबन साढ़े छह बजे नवनीत की मां का साक्षी के पिता के पास फोन गया।
और उन्होंने उन्हें कुछ ऐसा बताया कि ये बात सुनकर उसके पिता के पैरों तले तो जमीन ही खिसक गई। जी हाँ, नवनीत की मां ने साक्षी के पिता को यह कहा कि साक्षी suicide कर चुकी है। जी हाँ, वो लटक कर फांसी खा चुकी है, वो मर चुकी है। सिर्फ इतना ही नवनीत की मां ने कहा और उसके बाद उन्होंने फोन काट दिया। साक्षी के घर यह खबर सुनकर अब मातम सा छा गया था। साक्षी के पिता उस टाइम पर दिल्ली में ही थे। वो अपने लड़के के साथ जल्दी जल्दी में अंबाला पहुंचे, साक्षी के ससुराल। जब अशोक और सौरभ यानी कि साक्षी के पिता और भाई साक्षी के ससुराल पहुंचे, उन्होंने वहां पर पूछा कि ये सब कैसे हुआ, क्या हुआ, साक्षी ऐसे कैसे फांसी खाकर मर सकती है। तो उन वहां पर साक्षी के ससुराल वालों ने ना तो उसके पिता का कोई जवाब दिया, ना ही उसके भाई का। वहां पर कोई बोलने के लिए तैयार ही नहीं था इन दोनों से। ये दोनों अब वहीं के पुलिस स्टेशन में पहुंचे और उन्होंने रिपोर्ट दर्ज करवाई कि मेरी लड़की अब मर चुकी है और ये मेरी लड़की के ससुराल वालों का ही काम है। उन्होंने साक्षी को फोर्स किया था कि हमें दहेज चाहिए, हमें दहेज दो, हमें पैसा दो या फिर हमें सोना दो या गोल्ड दो। ये सब उन्होंने रिपोर्ट में लिखवाया। पुलिस पहले से ही इस मामले की तहकीकात कर रही थी। दरअसल 21 जून को ही सुबह-सुबह सबसे पहले पुलिस को इस घटना की खबर मिल चुकी थी। यह मामला तो एकदम हाई प्रोफाइल था। क्यों? क्योंकि साक्षी लेफ्टिनेंट थी और जो नवनीत था वो भी वायुयान में एक लीडर था। यहाँ पर अब पुलिस भी दहेज की एक एफआईआर दर्ज कर चुकी थी। पुलिस वालों ने साक्षी की बॉडी पोस्टमार्टम के लिए भेज दी और साथ ही साथ उन्होंने नवनीत को भी गिरफ्तार किया। जब पुलिस इस केस की जांच कर रही थी तब उन्हें एक ऐसी कहानी सामने आई, ऐसे ऐसे किरदार सामने आए जिसे सुनकर पुलिस वाले तो क्या, जब आप सुनेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लोगों के सामने जिस तरीके से साक्षी की जिंदगी एकदम खुशहाल चल रही थी, लेकिन अंदर ही अंदर साक्षी की जिंदगी में एक बड़ा सा तूफान चल रहा था जो कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। शुरुआत में साक्षी और नवनीत दोनों दोस्त हुआ करते थे। ये दोस्ती कब प्यार में बदली पता ही नहीं चला। नवनीत का परिवार हरियाणा के पंचकुला जिले के पिंजौर का रहने वाला था। जब ये दोस्ती प्यार में बदली तो 12 दिसंबर 2018 के दिन इन दोनों की शादी करा दी गई। जो साक्षी का परिवार था वो पैसों के मामले में थोड़ा सा कमजोर था। उनकी जितनी हैसियत थी उन्होंने उससे भी कई ज्यादा करके अपनी लड़की के अपनी लड़की की शादी करवाई और उसे विदा किया। इन दोनों की शादी के कुछ महीनों बाद तक तो एकदम सब सही चल रहा था। साक्षी का बेटा भी हुआ और इन दोनों की पोस्ट भी काफी ऊंचे पद पर थी। अब इन दोनों की जिंदगी में चार चांद लगाने के लिए इनकी जिंदगी में एक बेटा भी आ चुका था। लेकिन ये बात तो आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि जिंदगी कैसी भी चल रही हो, पैसा कितना भी हो और बच्चा भी लाइफ में क्यों ना आ जाए, लेकिन जो कपल की आपसी बातचीत होती है, आपसी टॉक होती है, वो अगर थोड़ी बहुत बिगड़ने लग जाए तो जिंदगी में कुछ भी हो, कितनी भी खुशियां हो, वो सब बिखर जाती हैं। इन दोनों के बीच धीरे-धीरे करके छोटी-छोटी बातों को लेकर लड़ाइयां होने लगी, लेकिन ये सब धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा था। लेकिन उस टाइम तक साक्षी ने अपने परिवार में इन सब बातों का जिक्र बिल्कुल भी नहीं किया।
लेकिन जब यह बात कुछ हद से ज्यादा बढ़ गई, जब नवनीत ने साक्षी को मारना पीटना शुरू किया, तब साक्षी के माइंड से ये सब बातें ऊपर जाने लगी। तब साक्षी ने अपने परिवार को ये सब बातें बताई। साक्षी ने अपने पिता को कहा था कि पापा, मुझे नहीं पता था कि इनका परिवार ऐसा होगा। यह सुनकर उसके पिता चौंक उठे और उन्होंने पूछा कि भाई ऐसा क्या हुआ जो तुम ये सब बोल रही हो। साक्षी ने कहा कि भाई ये जो परिवार है, जो मेरा पति है, ये सभी मुझे दहेज के लिए फोर्स करते हैं कि तुम शादी में दहेज नहीं लेके आई, हमें दहेज चाहिए। ये मुझे कभी तो कहते हैं कि तुमने मुझे गाड़ी नहीं दी, और कभी तो ये कहते हैं कि तुम्हारे परिवार ने और तुमने हमारे रिश्तेदारों का मान नहीं रखा। साक्षी के पिता बोले कि भाई हमने क्या उनके परिवार वालों का मान नहीं रखा, जितनी हमारी हैसियत थी हमने बल्कि उससे ज्यादा किया। तुम्हें कमी किस चीज की है, तुम दोनों अच्छी पोस्ट पर हो, अच्छा तुम कमाते हो, परिवार में तो ये सब बातें चलती ही रहती हैं, तुम नवनीत को समझाना, वो मान जाएगा। साक्षी ने कहा कि पापा मैंने तो नवनीत को बहुत समझाया और अभी भी समझाती ही आ रही हूं, अपनी लाइफ को मैं बहुत ज्यादा एडजस्ट कर रही हूं। साक्षी ने जो जो अपने पिता को कहा वो सुनकर उन्हें बहुत ही ज्यादा अफसोस हुआ और वो कर भी कह सकते थे। उन्होंने सिर्फ यही सोचा कि कोई बात नहीं, एक दिन ऐसा आएगा और सब कुछ सही हो जाएगा। ये बात तो दोस्तों आपको ही बहुत अच्छे से पता है, जब परिवार में लालच पैदा हो जाए और एक पति अपनी पत्नी को लालच के लिए मारने लग जाए, उस पर शक करने लग जाए, तो परिवार एकदम बिखर जाता है। यही सब कुछ साक्षी के साथ अब यहां पर चल रहा था। साक्षी के पिता और उसके भाई ने भी नवनीत को बहुत समझाया, लेकिन नवनीत ने साफ-साफ मना कर दिया कि तुम अपने परिवार में रहो और मुझे अपने परिवार के साथ रहने दो। जो भी मैं अपने परिवार के लिए कर रहा हूं वो मुझे पता है मुझे क्या करना है। तुम लोग मेरे परिवार में दखल अंदाजी ना ही करो तो ही अच्छा होगा। ये सब नवनीत ने कहा। ये सब साक्षी के परिवार को नवनीत ने कहा। साक्षी की जिंदगी में ये सब अनबन चल रही थी, दहेज की मांग की जा रही थी, उसे ताने पे ताने दिए जा रहे थे और साथ ही साथ साक्षी को पीटा भी जा रहा था। जब ये शुरू हुआ उसके बाद ये खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। दिन बर दिन ये सब बढ़ता चलता जा रहा था। ये सब बातें अशोक को पता चली, यानी कि साक्षी के पिता को पता चली, तो वो साक्षी के ससुराल भी गए। साक्षी को और नवनीत को दोनों को बैठकर समझाया कि भाई तुम ऐसे मत करो, हमसे बात नहीं करनी तो मत करो, लेकिन हमारी साक्षी को ताने मत मारो, उसे मारो पीटो मत, तुम लोग सुखी रहोगे तभी तुम्हारे माता-पिता और हम सभी सुखी रहेंगे। ये सब समझाकर साक्षी के पिता वापिस आ चुके थे। उस दिन तो साक्षी का घर बिल्कुल एकदम सही चला, नवनीत भी उस दिन कुछ नहीं बोला, सब शांत चल रहा था। लेकिन एक दो दिन बाद ही सब कुछ वापिस वैसा ही बदल गया। पहले तो नवनीत साक्षी से दहेज की डिमांड कर रहा था, और अब नवनीत साक्षी पर शक भी करने लगा। शक करते करते नवनीत ने अपने बेडरूम में सीसीटीवी कैमरे लगा दिए। अब आप बताओ, ऐसा कौन सा पति ये काम करेगा कि वो अपने ही कमरे में सीसीटीवी कैमरों को लगा दे? जब साक्षी के पिता और उसके भाई का साक्षी के पास फोन आता कि साक्षी से बात करनी है, तो जब नवनीत को यह बात का पता चलता तो वो एकदम आग बबूला हो जाता कि इसके पिता और भाई का फोन साक्षी के पास आया तो आया क्यों। वो बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि साक्षी अपने परिवार के साथ कांटेक्ट में रहे। नवनीत ने सभी के नंबर्स को ब्लॉक में डलवा दिया साक्षी के फोन से। जी हाँ, अब नवनीत की सोच एकदम हाई लेवल की पहुंच चुकी थी। वो साक्षी पर इतना ज्यादा शक करने लगा था। लेकिन ये बात तो आप लोगों को भी पता है, होता कुछ और, हम सोचते कुछ और हैं, होता कुछ और है। एक दिन ऐसा आया, परिवार की जंग में साक्षी एकदम टूट चुकी थी। जी हाँ, 20 जून 2021 के दिन साक्षी एकदम टूट चुकी थी, एकदम अपनी जिंदगी से हार चुकी थी। 20 जून की रात इन दोनों के बीच में बहुत लड़ाई हुई। यहाँ पर साक्षी को मारा पीटा भी गया और उसी रात कपड़े के सहारे साक्षी की बॉडी को लटका हुआ पाया गया। जी हाँ, साक्षी यहाँ पर दम तोड़ चुकी थी। साक्षी की लटकी हुई बॉडी को वहां पर जो लोग पहुंचे थे उन्होंने उसे नीचे उतारा और मिलिट्री के हॉस्पिटल में ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने साक्षी को मरा हुआ घोषित कर दिया था। जी हां, साक्षी अब मर चुकी थी और साक्षी के मरने का कारण हैंगिंग ही दिखाया गया। जब पुलिस इस बात की छानबीन करने गई कि साक्षी ने suicide किया है या फिर उसे लटकाया गया है, पुलिस साक्षी के ससुराल पहुंची और वहां पर जो सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था पुलिस ने वो छाना, लेकिन उन्हें वहां कुछ भी नहीं मिला। उस रात की फुटेजेस सब डिलीट हो चुकी थी। साक्षी के जो मायके वाले थे, साक्षी के पिता, भाई और माँ थी, इन्होंने पुलिस वालों को यही कहा कि सच्चाई छुपाने के लिए इन्होंने ये सारी फुटेजेस को डिलीट किया है। हमें पता है कि हमारी लड़की ने suicide नहीं किया, बल्कि हमारी लड़की को मारा गया है और ये इनके ससुराल वालों ने ही ये सब किया है। साक्षी के मायके वालों ने यह भी कहा कि साक्षी एकदम परेशान हो चुकी थी, साक्षी को टॉर्चर किया जा रहा था दहेज के लिए, साक्षी को मारा पीटा जा रहा था कि उन्होंने उनके परिवार का मान नहीं किया, साक्षी को धमकाया जा रहा था, साक्षी पर शक किया जा रहा था, वो साक्षी को उन्होंने एकदम मेंटली डिस्टर्ब कर दिया था बहुत ही बुरे तरीके से। इसीलिए साक्षी अपनी जिंदगी से हार मान चुकी थी। लेकिन हमें इतना भी पता है, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी साक्षी अपने आप को नहीं मार सकती। ये एकदम सच्चाई है। लोग चाहे कितनी ही बड़ी पोस्ट पर क्यों ना हो, उनके पास कितना ही पैसा क्यों ना हो, लेकिन जो उनकी नीयत होती है वो सामने वाले पर टिकी ही होती है। यहां पर भी साक्षी को, यहां पर भी ये बड़े लोग दहेज के लिए लड़कियों को डराते धमकाते हैं, उन्हें मारते पीटते हैं। हालांकि नवनीत से भी पूछताछ की गई, उसे रिमांड पर भी लिया गया, लेकिन उसने मीडिया के सामने भी यही कहा कि मैंने साक्षी को नहीं मारा, तुम मुझे कितना भी टॉर्चर क्यों ना कर लो, मैंने साक्षी को नहीं लटकाया, मैंने उसे नहीं मारा। लेकिन अभी भी इस केस के बारे में जांच पड़ताल चल रही है।
जो भी सजा होगी, जो भी कोर्ट का फैसला होगा, वो सभी, वो सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। इसके बारे में भी मैं आपको जरूर बताऊंगा। अभी भी ये केस पेंडिंग है, इसके बारे में अभी भी जांच चल रही है। अब आप मुझे बताइए कि इसके बारे में क्या फैसला होना चाहिए, नवनीत को सजा मिलनी चाहिए, नवनीत गुनहगार है या फिर बेगुनाह? मुझे आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इसी चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी ये है, आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर लीजिए। पिछली वीडियो का शाउट आउट नकुल गायकवाड़ को, comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली स्टोरी के साथ।